Hello everyone, welcome back to the channel PES classes and this is Varun Mahajan. तो चलिए देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट लेक्चर। तो पहला क्वेश्चन जो हमारा रहेगा ये डिस्कस करते हैं। पीछे जो है लेक्चर, पिछला लेक्चर हमारा जो है वो बीच में ही जो है वो रुक गया था, तो कोई नहीं, चलो इसको आगे हम कंटिन्यू करते हैं। ओके, चलो देखो 156 क्वेश्चन देख लेते हैं। तो 156 क्वेश्चन को अगर हम देखें तो यहाँ पे पूछा गया है कि आपको बताना है कि आपको पता है एयर पोल्यूशन हमें देखने को मिलता है, यानी कि एयर में अच्छी खासी हमें जो है पोल्यूटेंट्स हैं वो एमिट होते हुए देखने को मिलते हैं due to the anthropogenic factor, यानी कि ह्यूमन फैक्टर के कारण हमें एयर में अच्छे खासे पोल्यूटेंट्स जो है एमिट होते हुए देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे वही पूछा गया है which of the following is an anthropogenic source. तो एंथ्रोपोजेनिक सोर्स पूछा गया है जिसके कारण आपको एयर में पोल्यूटेंट्स एमिट होते हुए देखने को मिलते हैं। ओके, तो यहाँ पे बताओ 156 का क्या आंसर रहेगा। तो ये आपको पता है कि बर्न किए जा, बर्न जो basically particles, control burn particles that used in agriculture है ना, तो आपको पता है एग्रीकल्चर से भी अच्छा खासा हमें एयर पोल्यूशन जो है वो देखने को मिलता है। ये एक एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर हम इसे बोल सकते हैं। ओके, तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आपका, ऑप्शन ए। चलो आगे, 156 हो गया, 157 नहीं है, 158 भी नहीं, हाँ ये देखो 160। यहाँ पूछा गया इथेनॉल जो है एक बायोफ्यूल है, which of the following statement regarding the ethanol is incorrect. तो आपको पता है इथेनॉल जो है हमारा क्या है, एक बायोफ्यूल है, और आपने बताना इन चार में से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकोरेक्ट है, कौन सी स्टेटमेंट जो है वो गलत है रिगार्डिंग इथेनॉल। ठीक है, तो बताओ इथेनॉल के रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट हमारी जो है वो गलत बन जाती है। तो बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। अच्छा, सही आंसर है इसका ऑप्शन सी। ठीक है, blending ethanol in gasoline dramatically increases the carbon monoxide. ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, 160 हो गया, 161 देखो बेसिकली यहाँ पूछा गया है कि केराटो मलेशिया जो है जनरली ये देखने को मिलता है uh, किसकी डेफिशिएंसी, किसकी कमी के कारण, कौन से विटामिन की कमी के कारण आपको ये चीज़ जो है वो फेस होती है। सही ऑप्शन है इसका विटामिन ए। तो विटामिन ए की कमी के कारण हमें कैराटो मलेशिया देखने को मिलता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, हाँ, Newton first law of motion जो है, Newton first law of motion इसको क्या बोला जाता है। तो Newton first law of motion को क्या बोला जाता है ये पूछा गया है। तो इसे हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, हाँ in which part of the human body are हाँ वाइट ब्लड सेल्स जो हैं डब्ल्यूबीसी इनकी प्रोडक्शन देखने को मिलती है। तो हमारे ह्यूमन बॉडी में कौन सा ऐसा पार्ट है जहाँ पे इसकी प्रोडक्शन होती हुई देखने को मिलती है, जहाँ पे ये जनरेट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं हमारे वाइट ब्लड सेल्स। एक आपके आरबीसीज होते हैं रेड ब्लड सेल्स, और एक होते हैं आपके वाइट ब्लड सेल, है ना। तो वाइट ब्लड सेल जो है आपको पता ही एक्ट करते हैं एज एक सोल्जर के तौर पे, ठीक है। तो ये आ, अच्छा खासा जो है फाइट करते हैं अगेंस्ट है जो भी इन्फेक्शन होती है। तो यही पूछा गया है कि वाइट ब्लड सेल जो है इनकी प्रोडक्शन होती है ह्यूमन बॉडी के अंदर, तो कौन सा ऐसा बॉडी का पार्ट है जहाँ पे इनकी प्रोडक्शन होती है, तो वो पूछा गया है। तो बताओ उसका सही आंसर क्या होगा। बेसिकली इनकी प्रोडक्शन होती है बोन मैरो में। ओके, 173 भी हो गया हमारा, इसका ऑप्शन है सी। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आ, हाँ ये देखो यहाँ पूछा गया है कि कौन सी स्टेटमेंट गलत है रिगार्डिंग इलेक्ट्रिक सर्किट के, ठीक है। तो आपको गलत स्टेटमेंट बतानी है इलेक्ट्रिक सर्किट के, sorry regarding the resistance in the electric circuit. या अब रेजिस्टेंस आपको होता है, रेजिस्टेंस आपकी ये होती है, और रेजिस्टेंस क्या करती है, एक्ट करती है एज ए बैरियर, जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करती है उस पर ये रुकावट क्रिएट करती है, है ना, इसको अपोज करती है करंट को। तो बेसिकली रेजिस्टेंस जो है वो अगेंस्ट होती है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो के। ओके, तो यहाँ पे वही पूछा गया है कि आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट गलत है regarding the resistance of the electric circuit. तो रेजिस्टेंस के बारे में आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। बताओ, ये आपके सामने चार ऑप्शन हैं, बताओ इसमें से, बताओ। इसकी गलत स्टेटमेंट आपकी ऑप्शन सी है, resistance can be either positive और नेगेटिव, ठीक है। नेगेटिव तो रेजिस्टेंस आपका होता ही नहीं है, ठीक है। तो हम बोलेंगे ये होगी आपकी गलत स्टेटमेंट। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, बस इतना ही है। चलो आज छोटा ही लेक्चर बनेगा, इतना ही रखते हैं, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करते हैं। आज कुछ क्वेश्चंस नहीं थे, ये पुरानी ही वीडियो थी, उसी के क्वेश्चंस कुछ रह गए थे जो मैंने यहाँ पे जो है वो इस लेक्चर में डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो लेक्चर छोटा बना है, पाँच मिनट का ही, तो इतना ही रखते हैं। Okay, thank you, take care, bye bye.